यह है tree cutting machine, यह machine पेडों को इतना तेजी से कारती है कि आप इसकी कलपना भी नहीं कर सकते हैं यह machine सीधे खड़े पेडों को एकदम नीचे से पकड़ती है और इसके fast cutting wheel से इन्हें कुछी second में अलग कर देती है यह machine इतनी advance है कि यह पेडों की roots को हाथो हाथ अलग करके इन्हें एक fix length में भी कारती जाती है जिससे कि इनका transportation easy हो जाता है यह है truck spade जो की पेडों को replantation करने की machine है इस machine के द्वारा बड़े बड़े पेडों को एक जगे से उठा कर दूसरी जगे लगाये जाता है इस machine में काफी powerful hydraulic arms लगी है जो की पेडों की जडों को बिना नुकसान पहुचाये हुए जमीन में जाती है और पेडों को बिलकुल safe तरीके से उठा लेती है फिर यह truck इन्हें दूसरी जगे उठा कर ले जाता है फिर इनका replantation करने के लिए इन्हें एक ऐसे ही shape के गड़े में डाल दिया जाता है यह है car scraping यह काफी खतनाक प्रोसेस है इस hydraulic machine में गाड़ियों को 10 गुना तक compress कर दिया जाता है दरसल कबाड में पड़ी waste गाड़ियों को destroy करने के लिए इन्हें एक hydraulic chamber में डाला जाता है फिर इन पर एक hydraulic pressure apply किया जाता है यह pressure इतना खतनाक होता है कि यह गाड़ियों को अपने real size से 10 गुना तक compress कर देता है यह है tiger stone अभी तक आपने सिर्फ सड़कों को बनते होए देखा होगा लेकिन print होते होए नई देखा होगा यह advance machine सड़कों को print करती है इस machine के आगे लगे container में पड़ी bricks को कुछ workers के द्वारा जल्दी जल्दी जमाये जाता है और लगातार machine को आगे चलाये जाता है यह machine पूरे दिन बर में लगबग 300 square meter area को print कर सकती है इस machine के अलावा एक और machine आती है जो की bricks को अपनी hydraulic arm से उठाती है और उन्हें एकदम सई जगे पर लगा देती है आपको बता दे कि यह सभी advance machine है भारत में उपलब्द नहीं है यह है fire fighting robots यह काफी high-tech robots है जिनका इस्तिमाल आग बुजाने के लिए किया जाता है इंसानों के मुकाबले इन remote control robots को आग के काफी नजदीक बेजा जा सकता है यह robots काफी powerful है और 85 meter की दूरी तक pressure से पानी फेकने में सक्सम है यह robots आग बुचाते समय खुद को भी पानी की चावर से protect रखते हैं ताकि यह खुद भी आग की चपेट में आने से बचे रहें यह है wood chipper machine यह machine काफी powerful है इसमें लकडियों को लगाता एक crane holder के थूप machine में डाला जाता है यह machine काफी fast है और इसे एक truck के उपर install किया जा सकता है भारी मातरा में इन लकडियों को crush करके इनका powder बनाया जाता है फिर इस powder का इस्तेमाल factories में paper बनाने के लिए किया जाता है यह है touch L WB 750 यह बहुती शांदार machine है gardens में अक्सर walking tracks के उपर unwanted घांस उख जाती है जो कि दिखने में काफी गंदी भी लगती है और इसे हटाना भी काफी मुस्किल होता है इसलिए इस advanced machine को बनाया गया है जो कि track को काफी आसानी से साफ कर देती है वो भी काफी speed से यह है Rep 10 यह भी काफी advanced machine है जो कि podो को shape देने के लिए इस्तेमाल की जाती है गार्डन्स में सभी पोदो को एक जैसा design देना काफी difficult होता है लेकिन इस machine की help से एक size को fix करके हजारों पोदो को एक ही shape में काटा जा सकता है यह machine काफी fast है और इसे operate करना भी काफी आसान है यह है event cleaning machine बड़े बड़े events के बाद gardens में काफी कच्र रह जाता है जिसे जल्दी से साफ करना भी काफी difficult task है इसलिए design किया गया है इस advanced three wheeler vacuum cleaner को इसमें आगे की तरफ दो बड़ी section tubes लगी है यह काफी powerful है यह कच्रे को काफी speed से अपने अंदर खीच लेती है और पीछे लगे container में इकटा कर देती है काम पूरा हो जाने के बाद कच्रे को unload करना भी काफी आसान है यह बर्फ हटाने वाली train बर्फीले इलाकों में अक्सर बर्फ बारी के बाद railway tracks पर बर्फ की मोटी चादर जमा हो जाती है इनने tracks अटाने के लिए railway द्वारा special trains चलाई जाती है जो की काफी तेजी से बर्फ को काट कर track को साफ करती है वैसे इन trains को बर्फ हटाते हुए देखना भी काफी interesting लगता है दोस्तो आप इन advanced machines के बारे में क्या सोचते हैं और आपको इनमें से कौन सी machine जादे interesting लगी अपने विचार हमें comment box में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई है तो प्लीजी से like और share करना ने भूलें और ऐसे ही interesting वीडियो के लिए हमारे चैनल को भी subscribe करना बिलकुल न भूलें